नमस्कार दोस्तों, 13 मई 2022 के daily The Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। कौन-कौन से आर्टिकल्स में डिस्कस करने वाला हूँ? फ्राइडे है, लगभग चार आर्टिकल्स आपके साथ डिस्कस करूँगा। पहला आर्टिकल है back stories at the sea front. देखिए, श्रीलंका के अंदर जो आज की डेट में बवाल चल रहा है, इस बवाल की वजह को थोड़ा खंगालने की कोशिश कर रहे हैं। और ऐसी ही कुछ स्ट्राइक एक 1953 में हुई थी। आज की डेट में जो गोटाबाया राजपक्षा के घर के सामने खाली ग्राउंड में स्ट्राइक हो रही है, कुछ ऐसी स्ट्राइक उन्नीस सौ तिरपन में हुई थी श्रीलंका में, वो भी सिन्हला मेजोरिटेरिज्म को फैलाने वाले जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं उनके अगेंस्ट हुई है। किस प्रकार से श्रीलंका के अंदर ये जो सिन्हला पॉलिटिक्स की गई है, तमिल्स को मुस्लिम्स को सेग्रीगेट किया गया है, ये ओवरऑल श्रीलंका के अगेंस्ट चला गया, श्रीलंका के हित में नहीं रहा है। इस रिस्पेक्ट में एक व्यू पॉइंट दिया हुआ है, इस व्यू पॉइंट को डिटेल में यहाँ पे समझेंगे। डीलिमिटेशन से रिलेटेड एक आर्टिकल है, समय मिला तो यहाँ समझाऊँगा, चार पाँच इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, नहीं तो अलग से समझा दूँगा। डीलिमिटेशन को लेके क्या कंट्रोवर्सी चल रही है इसके बारे में बात करेंगे। फिर credible count of Covid nineteen, देखिए गौतम आई मेनन साहब ने इस आर्टिकल को लिखा है। आपने पता ही है कि रिसेंटली डब्ल्यू एच ओ की एक रिपोर्ट आई है जिसने बोला है कि भाई 2020 और 21 में लगभग डेढ़ करोड़ मौतें हुई हैं आपकी कोविड नाइनटीन से, और जिसमें सैंतालीस अड़तालीस लाख मौतें तो इंडिया के अंदर बताई जा रही है, और इंडिया का ऑफिशियल काउंट का वो दस गुना है। तो इंडिया यहाँ पे अपने ओवरऑल डेथ्स को डिफेंड कर रहा है, अपने डाटा को डिफेंड कर रहा है। उसके लिए इंडिया ने रिसेंटली सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम 2020 का डाटा रिलीज कर दिया। लेकिन ओवरऑल यहाँ पे ऑथर ऐसा कह रहे हैं कि ट्रांसपेरेंसी लाने के लिए इंडिया को एक प्रॉपर पैनल ऑफ एक्सपर्ट्स बैठाना चाहिए जो कि इस चीज के ऊपर थेसिस करेगा कि हाँ भाई इंडिया के अंदर एक्चुअल में कोविड नाइनटीन की डेथ्स कितनी हुई है। सरकार सिर्फ यही बोलती रहेगी कि नहीं भाई आपका डाटा गलत है, आपका डाटा गलत है, तो वो एक रिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट नहीं समझ में आएगा सरकार की तरफ से। फिर भाई फिलीपींस से कुछ न्यूज निकल के आ रही। फिलीपींस में Ferdinand Marcos Jr. ये भाई बन गए हैं वहाँ के लीडर, ठीक है ना। इलेक्शंस हुए और उसके बाद प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस में Ferdinand Marcos Jr. जीत गए हैं। अब सबसे खास बात यहाँ पे ये कि फॉर्मर डिक्टेटर फर्डिनेंड मार्कोस के बेटे हैं। डिक्टेटर फर्डिनेंड मार्कोस ने काफी करप्शन किया, काफी तबाही मचाई आपकी फिलीपींस के अंदर। उसके बाद एक रेवोल्यूशन हुआ वहाँ पे। ओवरऑल कुछ समय के लिए फर्डिनेंड फैमिली को भागना पड़ा फिलीपींस से, लेकिन फाइनली यहाँ पे फिर से Ferdinand Marcos के बेटे मार्कोस जूनियर यहाँ पे गद्दी पर बैठे हैं। तो ओवरऑल फिलीपींस की पॉलिटिक्स के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं, इसको देखेंगे। और भाई split verdict in the high court, ये मैंने कल भी आपको एक अलग से वीडियो बना के बताया था। दिल्ली हाई कोर्ट में मैरिटल रेप से रिलेटेड केस पहुँचा। एक राजीव शकदेर साहब थे जज, ठीक है ना, और दूसरे थे आपके हरिशंकर साहब। राजीव शकदेर साहब ने बोला है कि भाई जो मैरिटल रेप है वो पूरी तरीके से अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, ये सेक्शन 375 ऑफ द आईपीसी में जो मैरिटल रेप को एक्सेप्शन देके रखी गई है, ये भी अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। ओवरऑल शादी हुई हो चाहे ना हुई हो, वुमेन की ऑटोनॉमी जरूरी है। अगर बिना शादी के पास ये वुमेन की ऑटोनॉमी है कि उसके साथ कौन फिजिकल रिलेशन बना सकता है कौन नहीं बना सकता है, उसको रेप का नाम दे सकती है, तो शादी के बाद भी वो उसको रेप का नाम दे सकती है। इस कंटेक्स्ट में हरिशंकर साहब ने जो व्यू पॉइंट्स दिए थे मैंने कल डिटेल में आपको समझाए थे। हरिशंकर साहब ने बोला था कि आप कैसे ये पता करोगे कि वो जो लेडी कह रही है वो सही कह रही है नहीं गल, गलत कह रही है। एक वाइफ अपनी ईगो को सेटिस्फाई करने के लिए तो ऐसा नहीं कर रही है, ग्राउंड लेवल पे वो वाइफ किसी बात पे लेके हस्बैंड से नाराज है इसलिए तो ऐसा नहीं कर रही है। और ओवरऑल अगर आपको चार्ज करना भी है तो डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट के अंदर चार्ज करिए सेक्सुअल अब्यूज को लेके, ताकि कम से कम घर के फैमिली मेंबर्स को ना खींच लिया जाए यहाँ पे। तो ओवरऑल ये दोनों ही जो आप कह लो जजेस हैं दिल्ली हाईकोर्ट के, इन्होंने कॉन्ट्राडिक्टरी यहाँ पे व्यू पॉइंट दिए। दोनों ने बोला है कि अपील में भाई आप सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकते हो, तो या तो मैटर को एडजुडिकेट करने के लिए दिल्ली हाई कोर्ट की एक ज्यादा जजों की बेंच बनानी पड़ेगी, क्योंकि इस बेंच में तो दो ही लोग थे, या फिर आपको क्या करना पड़ेगा कि केस को सुप्रीम कोर्ट को रेफर करना पड़ेगा। इसके ऊपर जो कल वीडियो बनी हुई है उसको देख लीजिए, चैनल पे वो अवेलेबल है, वहां पे आपको उस पूरी टॉपिक के बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन दी हुई है। ठीक है भाई, तो आज के इस Editorial Discussion को शुरू करते हैं दोस्तों। ठीक है, सबसे पहले मैं कौन सा आर्टिकल डिस्कस करूंगा, ये वाला आर्टिकल डिस्कस करता हूं, काफी आसान है, इंटरेस्टिंग भी, जल्दी खत्म भी हो जाएगा। Covering crisis hit Sri Lanka can reveal many stories, some going back to half a century. आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है दोस्तों। If possible for you friends please click the join button. Join button दबाने से खासा मदद मिलती है, हो सके तो सुपर thanks का ऑप्शन दबा सकते हैं, दबाइए। अगर आप ज्वाइन बटन नहीं दबाना चाहते हैं तो दोनों ही ऑप्शन आपको सब्सक्राइब बटन और लाइक बटन के पास मिल जाएंगे। लाइक और शेयर करके जाइएगा वीडियो को, इससे वीडियो का एंगेजमेंट बढ़ता है। तो भाई अभी के लिए अगर श्रीलंका के प्रोटेस्ट देखे जाएं तो कोलंबो का एक बड़ा ही अच्छा सी फ्रंट है, बीच है गाले फेस करके, वहां पे जबरदस्त प्रोटेस्ट हो रहा है। श्रीलंका के अंदर ये जो प्रोटेस्ट है ये ओवरऑल अपने आप में आइकॉनिक होकर उभरे हैं, एक ऐसा स्ट्रगल जो कि श्रीलंका की रूलिंग क्लास को मजबूर कर दिया, उसने घुटने पे लाके खड़ा कर दिया। अब यहां पे अगर आप देखो तो जो इन प्रोटेस्टर्स का रिजॉल्व है उसने लीडरशिप की स्टबर्ननेस को तोड़ के रख दिया, लेकिन कहीं ना कहीं जो कंट्री का इकोनॉमिक और पॉलिटिकल फ्यूचर है उसके ऊपर भी आंच आ गई, उसके ऊपर भी प्रॉब्लम आ चुकी है। अगर आप देखो तो रेजिस्टेंस के बावजूद भी जो प्रोटेस्टर्स हैं वहां पे पीछे नहीं झुक रहे हैं। कुछ महीने ही हुए थे यहाँ पे प्रेसिडेंट गोटाबाया राजपक्षा को इलेक्ट होके आए हुए प्रेसिडेंट के ऑफिस पे, और गोटाबाया राजपक्षा, महिंदा राजपक्षा, ये लोग आयरन हैंड के साथ रूल करते थे, मतलब अपने रूल के सामने ज्यादा किसी चलने नहीं देते थे। लेकिन आप सोचिए कि कॉलोनियल एरिया के प्रेसिडेंट सेक्रेटेरिएट के सामने खाली प्लॉट पड़ा था, उसको डेमोन्स्ट्रेशन साइट की तरह अलाउ कर दिया गोटाबाया राजपक्षा ने। क्यों? क्योंकि वो प्रोटेस्टर्स को दिखाना चाहते थे कि भाई मैं टॉलरेंट हूं तुम्हारी तरफ, मैं एक डिक्टेटर नहीं हूं, जबकि ये सबको पता है कि बहुत प्रैक्टिकल सर्कमस्टांसेस के अंदर ही राजपक्षा ने ये अलाउ किया। अब राजपक्षा, गोटाबाया राजपक्षा, चूंकि बाकी तो रिजाइन कर चुके हैं राजपक्षा भाई, केवल गोटाबाया राजपक्षे बचे हैं। तो इनके ही घर के सामने वाले जो प्लॉट है उसमें गोटा गो गामा, गोटा गो विलेज, मतलब कि गोटाबाया अपने गाँव जाओ, यहाँ से निकलो बाहर, मतलब लीडरशिप से रिजाइन करो। और बारिश हो, तूफान हो, यहाँ पर प्रोटेस्टर्स बैठे हुए हैं और लगातार गोटाबाया राजपक्षे को हटाने की कोशिश कर रहे हैं। अब गोटाबाया राजपक्षे के जो पार्टी सपोर्टर्स थे तो उन्होंने जाके यहाँ पे जो प्रोटेस्टर्स हैं उनको हटाने की कोशिश की तो भारी बवाल हो गया। महिंदा राजपक्षे का घर जला दिया गया, बहुत सारे रूलिंग पार्टी के एमपीज का घर जला दिया गया। गोटाबाया राजपक्षे जैसे तैसे अभी के लिए बचे हुए हैं, लेकिन ऑफिस नहीं छोड़ रहे हैं, अपनी कुर्सी नहीं छोड़ रहे हैं। ये तो मैंने खैर आपको पहले की वीडियो में भी बताया है। तो अब आप कह सकते हो कि आज की डेट में जो श्रीलंका का पॉलिटिकल सिस्टम है वो पूरी तरीके से फेल हो चुका है और ये प्रोटेस्ट इस बात की टेस्टिमोनी है। और कुछ ऐसे ही प्रोटेस्ट 50 साल से भी पहले हुए थे। ये बात हो रही है 1953 की। 1953 में एक सिलोनीज हड़ताल हुई थी और इस सिलोनीज हड़ताल को लेफ्ट पार्टीज ने करवाया था। देखिए, राइट विंग और लेफ्ट विंग श्रीलंका के अंदर भी है। राइट विंग में कौन आता है श्रीलंका के अंदर? तो सिन्हला पार्टी, जो सिन्हला आप कह लो रेस है श्रीलंका की, ये डोमिनेंट रेस है और इसी के लीडर हैं आपके ये राजा पाकसाज, ठीक है ना। तो सिन्हला पॉलिटिक्स हमेशा से ही श्रीलंका के अंदर चल रही है और इन सिन्हलाओं ने तमिल्स को, मुस्लिम्स को सेग्रीगेट किया है। इसीलिए आप देखो कि इतना लंबा तमिल सिविल वॉर चला है श्रीलंका के अंदर, फिर मुस्लिम जनता भी कहीं ना कहीं जो लीडरशिप है आपकी श्रीलंका की उससे नाराज है। तो इस रिस्पेक्ट में 1953 में भी लेफ्ट पार्टीज ने मिलकर यहाँ पे एक बवाल किया था, एक एजिटेशन किया था कि जो गवर्नमेंट वेलफेयर कट्स कर रही थी उसके अगेंस्ट। और भाई जब ये प्रोटेस्ट हुआ था ना, उस प्रोटेस्ट को जबरदस्त तरीके से दबाया गया। उस समय के जो तमिल्स थे वो कोलंबो सी फ्रंट पे इकट्ठा हुए, ओवरऑल वेलफेयर कट्स के अगेंस्ट वो यहाँ पे एजिटेशन कर रहे थे। इसमें बहुत सारे फेडरल पार्टी मेंबर्स थे, S J V Chelvanayakam, E M V Naganathan, C Vanniasingham. ये हो सकता है इंडिया में आपने इनका नाम ना सुना हो, मैंने भी नहीं सुना हो, बट अगर आप विकीपीडिया और यूट्यूब पे जाके सर्च मारेंगे गूगल पे तो आपको पता चल जाएगा कि श्रीलंका की पॉलिटिक्स में काफी इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल फिगर रहे हैं। 1956 में एक पीसफुल सत्याग्रह इन्होंने की सिन्हला ओनली एक्ट को पास करने के लिए, लेकिन भाई इनको बुरी तरीके से दौड़ा के मारा गया। लेफ्ट पार्टी ने पहले जब भी right wing party Sinhala parties के अगेंस्ट एजिटेशन किया है, सिन्हला पार्टी ने दबा दबा के मारा है लेफ्ट विंग पार्टीज को। और 1956 में भी यही हुआ, उन्नीस सौ तिरपन में भी यही हुआ, उनके कपड़े फाड़ दिए गए, पास की बैरा लेक में इनको फेंक दिया गया और सब कुछ जो श्रीलंका की आर्मी थी, पुलिस थी, वो पास खड़े होके देख रही थी। ओके, तो उस समय पे भी सिन्हला पॉलिटिक्स के अगेंस्ट एजिटेशन हो रहा था, आज भी हो रहा है। आज के एजिटेशन में फर्क बस इतना है कि वो सिन्हला लोग जिनके सामने गरीबी है, भुखमरी है, वो भी यहाँ पे लीडरशिप के अगेंस्ट यहाँ पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं।
और इससे क्या पता चलता है? इससे यह पता चलता है कि भाई सिन्हला लीडर्स की जो पॉलिटिक्स रही है, जिस प्रकार से उन्होंने देश को गवर्न किया है, वो कंप्लीटली फेल हो चुकी है, फ्लॉड हो चुकी है। ना उन्होंने तमिल्स को उनके प्रॉपर राइट्स दिए, ना ही उन्होंने श्रीलंका की इकोनॉमी के लिए प्रॉपर तरीके से काम किया, ना ही उन्होंने ऑर्डिनरी लोगों के डिमांड के बारे में सोचा, सस्टेनेबल तरीके से इकोनॉमी को नहीं चलाया, बस उधार ले लेके मेजोरिटेरियनिज्म के हाल पे आप कंट्री चला रहे थे। रेशियल डिस्क्रिमिनेशन हुआ तमिल्स का, मुस्लिम्स का, स्टेट रिप्रेजेंटेशन, स्टेट रिप्रेशन हुआ, मिलिटराइजेशन हुआ और फाइनली सिविल वॉर भी हुआ है श्रीलंका के अंदर। और इन सब चीजों के बाद भी जो रूलिंग पार्टी, पॉलिटिकल पार्टी है ना श्रीलंका की, वो ज्यादा कुछ सीख नहीं रही है। और अब देखो फिर से बवाल यहाँ पे छिड़ गया है। इस कंटेक्स्ट में यहाँ पे ऑथर ये बोल रही है कि ये एक यंग मैन से इन्होंने बातचीत की जो कि तीन जॉब्स के साथ एक डिग्री परस्यू कर रहा है। तो वो यंग मैन को इंग्लिश नहीं आती थी, तो जो ऑथर है इनकी सिन्हला थोड़ी सी टूटी फूटी है, तो टूटी फूटी सिन्हला में बात करनी थी। तो उस यंग मैन ने ऑथर से बोला कि I am sorry कि मैं आपसे अंग्रेजी में बात नहीं कर पा रहा हूं, मैं आपसे अंग्रेजी में इसलिए बात नहीं कर पा रहा हूं, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है ये बंदर नायके नाम का आदमी। बंदर नायक एक बहुत इंपॉर्टेंट सिन्हला लीडर था, ये सिन्हला ओनली एक्ट लेके आया था। इन्होंने अंग्रेजी भाषा तक इंस्टीट्यूशनल तरीके से श्रीलंका के लोगों को नहीं सीखने दी, इसलिए आज की डेट में कहीं ना कहीं सिन्हला आबादी ही जो इकोनॉमिक पॉलिसी रही है सिन्हला लीडर्स की, उससे बहुत ज्यादा परेशान है, नाराज है, और वो इस यंग मैन की बातों में पता चलता है। तो मतलब श्रीलंका की पॉलिटिक्स में यहाँ पे बात की गई है कि भाई श्रीलंका के समय पे एक टाइम पे कुछ ऐसी चीजें हुई हैं जिसने ओवरऑल इस पॉलिटिक्स के चलते श्रीलंका के लोगों के डेवलपमेंट को एक तरीके से रोक दिया। फिर ये जो आपका दिल्ली हाई कोर्ट में जो मैरिटल रेप को लेकर डिस्कशन था राजीव शकदेर और हरिशंकर साहब का, इसके बारे में तो बता ही दिया मैं, अलग से डिस्कस नहीं करूंगा, कल वाली वीडियो देख लीजिए ज्यादा डिटेल्स के लिए। फिर rise of the sun, Marcos Junior should disown his father's legacy if he serious about political accountability. देखिए Ferdinand Marcos Jr को लैंडस्लाइड विक्ट्री रही है, ये जूनियर है, मेन Ferdinand Marcos सीनियर दूसरे थे। अभी मंडे को जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हुआ है फिलीपींस में, उसमें फिलीपींस की पॉलिटिक्स में टावरिंग फिगर बन के उभर के आए हैं कौन? Marcos junior. अगर वोटिंग की बात की जाए तो 67 मिलियन वोट्स डाले गए, 6 करोड़ 70 लाख लोग वोट्स किए, जिसमें 30.5 मिलियन वोट्स मार्कोस जूनियर को मिले, मतलब 3 करोड़ 5 लाख वोट्स वहां पे मार्कोस जूनियर को मिले हैं। ओके, और जो इनके अपोजिशन थे, अपोजिशन में एक vice president Maria Leonor Robredo खड़े थे, तो मार्कोस जूनियर के सामने मारिया लियोनोर रोब्रेडो को लगभग एक करोड़ पैंतालीस लाख वोट मिले, मतलब अच्छी खासी आपके लोग ऑलमोस्ट दुगने वोट यहाँ पे पाए हैं मार्कोस जूनियर ने। तो मार्कोस जूनियर की जो विक्ट्री है वो कट टू कट विक्ट्री नहीं है, एज वाली विक्ट्री नहीं है, बिल्कुल प्रॉपर विक्ट्री है। और सबसे खास बात यह है कि 1985 को मार्कोस फैमिलीज को छोड़ के भागना पड़ा था फिलीपींस, ये 1991 में वापस आए थे। छह साल ये फैमिली एग्जाइल में रही है। क्यों एग्जाइल में रही है? क्योंकि मार्कोस फर्डिनेंड जो कि एक समय पे डिक्टेटर हुआ करते थे फिलीपींस में, इनके समय पे काफी करप्शन हुआ, काफी बवाल हुआ, तो जो फिलीपींस के लोग थे वो मार्कोस सीनियर से बहुत नाराज थे। तो आप देखिए मार्कोस फर्डिनेंड ने प्रेसिडेंट का टेन्योर दो बार किया है, ओके, और उसके बाद उन्होंने मार्शल लॉ डिक्लेयर कर दिया। इनके टेन्योर के समय पे थगरी, गुंडागर्दी, करप्शन बहुत हुआ, बिलियंस की तादाद में करप्शन किया गया है, स्टेट कॉफर से, टैक्स पेयर मनी से पैसा उठाया गया। फिर आप देखो यहाँ पे एक पीपल पावर रेवोल्यूशन शुरू हुआ। ये क्यों शुरू हुआ? 1983 में क्या हुआ? असैसिनेशन हुआ opposition leader Benigno Aquino junior का। तो फर्डिनेंड मार्कोस के अगेंस्ट एक अपोजिशन लीडर थे बेनिग्नो एक्विनो जूनियर, इनको मरवा दिया और मोस्ट प्रोबेबली बोला गया है कि फर्डिनेंड मार्कोस ने मरवाया था। तो जैसे ही अपोजिशन लीडर को मारा गया, लोगों को आ गया गुस्सा, लोग उतर आए सड़क पे और हो गया पीपल पावर रेजोल्यूशन। और पीपल पावर रेजोल्यूशन ने 1986 में उखाड़ फेंका किसको? फर्डिनेंड मार्कोस को। पूरी की पूरी मार्कोस फैमिली फिलीपींस भाग गई छोड़ के, उनको लगा भाई मार दिए जाएँगे, बचेंगे नहीं, ठीक है ना। फिर भाई फर्डिनेंड मार्कोस तो देखो अब मर चुके हैं यहाँ पे। 1965 से लेके 1986 तक, 1965 से लेके 1986 तक राज किया फर्डिनेंड मार्कोस में। 1989 में इनकी मृत्यु हो गई, कहां? यूएस में, हवाई में थे ये। फाइनली 1991 में ये जो मार्कोस फैमिली थी ये वापस आई। कहां पे वापस आई? आपकी ये फिलीपींस के अंदर वापस आई। 1986 में फर्डिनेंड मार्कोस का राज खत्म हुआ था। 1986 से लेके अब तक लगभग 36 साल बीत चुके हैं। 36 साल बाद जिनका बेटा Ferdinand Marcos जूनियर ये बैठा है गद्दी के ऊपर। हालांकि फर्डिनेंड मार्कोस की डिक्टेटर वाइफ इमेला ने भी कॉन्टेस्ट किया था 1992 के प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में, लेकिन ये हार गई थी। मार्कोस जूनियर 1990 से ही पॉलिटिक्स में एक्टिव है। पर अब आप कह सकते हो कि ये फिर से यहां पे जीत के आए हैं। Ferdinand Marcos जूनियर को फिर से एक मौका मिला है कि जो इनकी फैमिली की डिक्टेटरशिप वाली जो लीगेसी है इसको फर्डिनेंड मार्कोस हटा पाए। बहुत ही थंपिंग मेजॉरिटी के साथ फिलीपींस के लोगों ने इन्होंने जीत के दिखाया। मतलब कहीं ना कहीं फिलीपींस के लोगों ने अपना भरोसा दिखाया है Ferdinand Marcos जूनियर के अंदर। और यहाँ पे Ferdinand Marcos जूनियर के पास एक मौका है कि जो इनकी फैमिली के ऊपर दाग लगा है डिक्टेटरशिप का, उसको ये हटा सके। अब एक्चुअली में यहाँ पे Ferdinand Marcos जूनियर की एग्जैक्टली क्या पॉलिटिकल प्रायोरिटी होने वाली है, पॉलिसी को लेके, एडमिनिस्ट्रेशन को लेके, गवर्नेंस को लेके, इसके बारे में अभी ज्यादा जानकारी है नहीं। प्रेसिडेंशियल डिबेट्स में इन्होंने ज्यादा पार्टिसिपेट किया नहीं है, मीडिया इंटरव्यूज इन्होंने ज्यादा किए नहीं है, अपने सपोर्टर्स और अपनी पॉलिटिकल पार्टी की टीम के साथ लगातार ये बात करते रहते हैं। और जो डिक्टेटरशिप का एरा था इसको रीपैकेज करके लोगों के लिए प्रॉस्पेरिटी और अपॉर्चुनिटी को लेके आना, ये कहीं ना कहीं सिग्नल दिया है मार्कोस जूनियर ने। तो मार्कोस जूनियर ओपनली ये बोल रहे हैं कि नहीं भाई, हम लोगों के लिए प्रॉस्पेरिटी लाएंगे और उनके जेब में पैसा आना चाहिए, इकोनॉमी अच्छी होनी चाहिए, डेवलपमेंट होना चाहिए, ये सब तो बोला है। बट डिक्टेटरशिप के रिस्पेक्ट में कितनी डेमोक्रेसी रखेंगे और कितना हार्ड रूल रखेंगे, ये अपने आप में एक अलग चीज है। अब देखिए पूरी तरीके से तो डेमोक्रेसी हटाओगे तो लोग सड़क पे उतर सकते हैं, इसका हमेशा डर रहता है। यहाँ पे बड़ी जबरदस्त चाल चली है मिस्टर Ferdinand Marcos जूनियर ने, जो आउटगोइंग प्रेसिडेंट है रॉड्रिगो ड्यूटर्टे, उनकी डॉटर सारा ड्यूटर्टे कार्पियो के साथ एक प्रॉपर इलेक्शन कैंपेन चलाया यहाँ पे। इस कैंपेन में जो प्रो डेमोक्रेसी स्टैब्लिशमेंट पार्टीज़ हैं, उनको पोवर्टी और इनइक्वलिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल ठहराया है। फिर जो ड्यूटर्टे नाम के प्रेसिडेंट थे, इन्होंने बहुत हद तक एक वॉर ऑन ड्रग्स किया, ड्रग्स के इन्फ्लुएंस को खत्म करने की कोशिश की फिलीपींस में, जिसके चलते बहुत सारे हज़ारों की तादाद में फिलिपिनोज यहाँ पे मारे भी गए। बट कहीं ना कहीं ड्रग्स के अगेंस्ट जो लड़ाई इन्होंने लड़ी है, इसका पॉजिटिव इंपैक्ट देखने को मिला है इलेक्शंस में। फिर भाई अभी के लिए मिस्टर मार्कोस जूनियर ने अपनी पॉलिटिकल लेगेसी से अपने आप को अलग नहीं किया, अपने फादर को ओपनली कभी भी पब्लिक में क्रिटिसाइज नहीं किया। तो ड्यूटर्टे की पॉलिटिक्स के हिसाब से अगर यहाँ पे मार्कोस जूनियर चलते हैं तो डेमोक्रेसी यहाँ पे और खतरे में आ सकती है फिलीपींस के अंदर, ऐसा यहाँ पे बताया जा रहा है। बट कहीं ना कहीं फिलीपींस के लोगों का जो वोटिंग पैटर्न है वो ये बताते हैं कि फिलीपींस के लोग डेमोक्रेसी से ज़्यादा इस चीज़ में इंटरेस्टेड है कि उनके पास खाने पीने का पैसा हो, उनके पास अच्छे रहने के संसाधन हो। जो वोटिंग हुई उससे तो अभी के लिए यही पता चल रहा है। ओके, यहाँ पे मार्कोस जूनियर क्या अच्छा कर सकते हैं? तो भाई जो इनके फादर ने करप्शन किया था, बिलियंस ऑफ़ डॉलर्स का घपला किया था, वो वापस कर सकते हैं। इंस्टीट्यूशनल डेमोक्रेसी को रिस्टोर कर सकते हैं, अकाउंटेबिलिटी को रिस्टोर कर सकते हैं, लोगों को भरोसा दिखा सकते हैं। लेकिन देखिए जब डेमोक्रेसी आएगी, अकाउंटेबिलिटी आएगी, तो आपका राज करना मुश्किल हो जाएगा। तो ये चीज के चांसेस तो देखिए बहुत कम है गिवन the historical context कि यहाँ पे फार ये मार्कोस जूनियर बिल्कुल ही डेमोक्रेसी को फॉलो करेंगे, अकाउंटेबिलिटी करेंगे। वो क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं आगे आने वाले समय में पता चलेगा। न्यूज का एनालिसिस मैंने आपको यहाँ पे दे दिया। फिर एक आर्टिकल हम पहुँचेंगे, India needs a credible count of its COVID 19 toll. यहाँ पे ऑथर सिंपल सी बात यह बोल रहा है कि WHO के फिगर्स को कंटेस्ट करने की बजाय अगर भारत सरकार एक पैनल ऑफ़ एक्सपर्ट्स बना दे जो प्रॉपर तरीके से इस बात को स्टडी करेगा कि हाँ भाई हमारे यहाँ पे एक्चुअल नंबर ऑफ़ डेथ्स कितनी हुई हैं, तो ज़्यादा बेटर और रिस्पॉन्सिबल नज़र आएगी भारत सरकार इंटरनेशनल स्टेज। जो रिसेंटली WHO ने रिपोर्ट रिलीज़ की है कि भाई टोटल दुनिया में 2020-21 में 14.9 मिलियन डेथ्स हुई है। 2020-21 मतलब पेंडेमिक से शुरुआत से 31 दिसंबर 2021 तक जितनी डेथ्स हुई हैं वो हुई है डेढ़ करोड़, जिसमें से सैंतालीस लाख 4.7 मिलियन तो इंडिया में हुई है। और भारत सरकार बोल रही है भाई 0.48 मिलियन मतलब चार लाख अस्सी हज़ार डेथ्स हुई इंडिया के अंदर। मतलब WHO की डेथ इंडिया की अकाउंटेड डेथ से दस गुना ज़्यादा है ऑलमोस्ट। तो इस बात को लेके भारत सरकार ने WHO को क्रिटिसाइज किया है। बहुत सारे गवर्नमेंट रिप्रेजेंटेटिव्स ने यहाँ पे अपनी स्पीचेस दी हैं और WHO की रिपोर्ट को स्टैटिस्टिकली अनसाउंड और साइंटिफिकली क्वेश्चनेबल बोला गया है। बहुत सारे न्यूज़ आउटलेट्स ने इनफैक्ट न्यूयॉर्क की एक रिपोर्ट ने कवर किया था कि भारत सरकार WHO की इस रिपोर्ट को छपने नहीं देना चाहती, ठीक है ना। इंडिया को यहाँ पे बहुत निगेटिवली कवर किया गया है और WHO की इस रिपोर्ट को सबसे ज़्यादा वोकल तरीके से क्रिटिसाइज किया है इंडिया ने। इनफैक्ट जो दुनिया भर में बाकी आप कह लो डेथ्स रिपोर्टिंग मैकेनिज्म है, उन्होंने जो डेथ रिपोर्ट की है इंडिया के अंदर वो 22 लाख से 60 लाख के बीच में की है और इंडिया की सरकार ने भी लगभग करीब कह लीजिए।
चार लाख अस्सी हजार बोला था। मतलब दुनिया भर में दूसरी जगहों पे भी जो डेथ की काउंटिंग हुई ना, वो काफी हद तक डब्ल्यू एच ओ जैसी ही नजर आ रही है। मतलब डब्ल्यू एच ओ जो फिगर्स दे रहा है, बाकी इंटरनेशनल जो आप कह लो एस्टिमेट ऑर्गेनाइजेशन है, वो भी वही फिगर दे रहे हैं। अब ये जो फिगर आया है ये दो बेसिस पे आया है। एक बेसिस तो ये है कि भाई सीधी सीधी कोविड की वजह से कौन कौन सी डेथ हुई। दूसरा बेसिस क्या है कि काउंटर फैक्चुअल एस्टिमेट, कि भाई कोविड नहीं है आपको, लेकिन कोविड की वजह से जो सप्लाई चेन शॉक लगा हुआ है, जो हॉस्पिटल वगैरह बंद है, जो मोबिलिटी पे रिस्ट्रिक्शंस लगे हुए हैं, तो आपके पास यहाँ पे प्रॉपर तरीके से हेल्थ फैसिलिटी एक्सेस नहीं हो पाई, तो आपकी मृत्यु हो गई। तो वो काउंटर फैक्चुअल डेथ आप कह सकते हो, इनडायरेक्ट डेथ कह सकते हो, वो डायरेक्ट डेथ नहीं है। तो कुल मिला के भारत सरकार यहाँ पे काउंटर कर रही है मेथोडोलॉजी डब्ल्यू एच ओ की। अब बहुत से फैक्टर्स को यहाँ पे पावर इन करना था, जैसे कि लॉकडाउन के समय पे चूँकि मोबिलिटी रुक गई थी तो रोड एक्सीडेंट्स भी कम हो गए थे, तो जो रोड एक्सीडेंट्स की वजह से मौतें थी वो कम थी आपके कोविड के समय पे। तो क्या उस चीज को कंसीडर किया गया यहाँ मौत के काउंटिंग में? मौत की काउंटिंग को लेके यहाँ पे टेंशन बताई जा रही है। और जो ये डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट रिलीज हुई है, इससे दो दिन पहले ही जो हमारी सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम की रिपोर्ट है 2020 की, वो सरकार ने रिलीज कर दी। और सरकार ने बोला कि 2020 में 2019 के कंपैरिजन में चार लाख सत्तर हजार डेथ्स ज्यादा है। अब इस चार लाख सत्तर हजार में कितनी कोविड नाइनटीन की वजह से डायरेक्टली और कितनी इनडायरेक्टली ये नहीं पता है। और जो मेन कोविड डेथ्स हुई इंडिया के अंदर वो हुई है 2021 के अंदर, उसका सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम का डाटा भी निकल के आया नहीं। फिर जो हमारा सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम का डाटा है वो केवल रजिस्टर्ड डेथ को बताता है, और हमारे देश में बहुत सारी अनरजिस्टर्ड डेथ है, खासकर उत्तर प्रदेश और बिहार के रूरल इलाके में चले जाइए तो ये बताना ज्यादा मुश्किल नहीं होगा कि बहुत सी ऐसी अनरजिस्टर्ड डेथ होंगी जो कि सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम में नहीं पकड़ी गई। तो डब्ल्यू एच ओ की मेथडोलॉजी और डब्ल्यू एच ओ के एस्टिमेट को काउंटर करने के लिए ऑथर यहाँ पे यह बोल रहा है कि बेटर ये रहेगा कि भारत सरकार एक पैनल ऑफ एक्सपर्ट्स अपॉइंट करे। उस पैनल ऑफ एक्सपर्ट्स में कुछ इंटरनेशनल वॉच एक्सपर्ट्स को भी बैठाया जा सकता है। वो ओवरऑल इस पूरी की पूरी एक्सरसाइज को देखेंगे और फाइनली इंडिया की तरफ से एक डाटा ऐसा निकल के आएगा जो ये बताएगा कि हाँ भाई एक्चुअल नंबर ऑफ डेथ कितनी है। तो ये हिदायत ऑथर इस समय पे यहाँ पे दे रहे हैं। तो आप कह सकते हो कि भाई डब्ल्यू एच ओ को लेके काफी पॉलिटिक्स हो रही है। हालाँकि कहीं ना कहीं मैं आपको बता दूँ कि The Hindu का आर्टिकल है और इसमें गौतम आई मेनन साहब ये बोल रहे हैं कि हो सकता है जो डब्ल्यू एच ओ का डाटा हो वो सही हो। इंडिया में डेथ्स की जो अंडर रिपोर्टिंग हुई है उसके बारे में कोविड के समय में तो काफी बातचीत हो रही थी। अब तो चूँकि कोविड का उतना प्रकोप है नहीं तो कोविड कहते हैं ना कि जो ह्यूमन मेमोरी होती है वो बहुत शॉर्ट होती है, ठीक है ना। तो अब कोविड नहीं है तो उतनी उसके ऊपर बातचीत नहीं हो रही है। लेकिन यहाँ पे ये बोलना है कि भाई देखिए ऐसा कोई भी इंडिविजुअल नहीं होगा इंडिया के अंदर जिसके नोन या थोड़ा कह लो डायरेक्ट रिलेशन में या इनडायरेक्ट रिलेशन में ऐसा ना हो जिसकी कोविड की वजह से डेथ ना हुई हो। कोविड की वजह से डेथ आपको हर ही फैमिली में देखने को मिल जाएगी। तो उन फैमिलीज के रिस्पेक्ट के तौर पे एक प्रॉपर पैनल ऑफ एक्सपर्ट्स बैठाया जा सकता है और प्रॉपर तरीके से डेथ की अकाउंटिंग इंडिया के अंदर की जा सकती है, जिससे इंडिया इंटरनेशनली भी रिस्पॉन्सिबल नजर आए और डब्ल्यू एच ओ के इस फिगर को थोड़ा पुश बैक भी कर पाए।
तो ये व्यू पॉइंट यहाँ दिया हुआ। Thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर करके जाइएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, दोनों चीजों का लिंक जी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ। अगर हो सके तो ज्वाइन बटन और सुपर thanks दबा के आप, अ, वीडियो को सपोर्ट कर सकते हैं, चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। और भी वीडियोस मैं आज अपलोड करूंगा आपके लिए। Have a great day friends, good bye, ध्यान रखिए।